पाँच्वी भक्ति है, मंत्र जाप मम द्रणवी स्वासा, पंचम भजन सो वेद प्रिकासा, पाँच्वी भक्ति है, गुरु प्रदक्त मंत्र जो है, उसका जब करो, भगवान का नाम तो सब कोई लेते ही हैं, लेकिन गुरु प्रदक्त मंत्र जो होता है, वो उत्तम होता ह एक गंधक होती है जो पंसारी की दुकान में मिलती है एक गंधक होती है जो वजिराज की दुकान में मिलती है पंसारी की दुकान की गंधक आप खाए शरीर में घाव हुआ वजिराज की दुकान से आप गंधक लिए तो घाव को आप को वो गंदग छुड़ाएगी क्या हुआ पंसारी की दुकान की जो गंदग होती है वो कच्ची गंदग होती है वेज़ दिराज की दुकान की जो गंदग होती है वो सोधी होई गंदग होती है उती तरह जो संसद्गुर्जन साथना करके तपा लिया है अपने को मंदर का भी शोधन कर लिया है उस शोधा हुआ मंदर जो आप पाएंगे आपका भी मन शुद्ध हो जाएगा जिसे नाम का हम जट करते हैं इस इस्ट का नाम हम लेते हैं उसका रूप भी हमारे सामने आता है वह मानस्यक और मानस्य भ्यान यह पांचमी भक्ती में है यह पांच भक्ती तक अस्थूल भक्ती है अब छठ दम शील विरति बहु कर्मा निरत निरंतर सज्जन धर्मा अब छठी भक्ती हैं सुख्ष भक्ती है दमशील इंद्रे निग्रह का सुभाव वाला बनो हमारी दस इंद्रियां बाहर की हैं इन इंद्रियों का जो दमन किया जाता है निग्रह किया जाता है यह दम की साधना है और यह छटी भगती है दस इंद्रियां हमारे दोनों हाथों में यह दस इंद्रियां है जिस किसी चीज को अगर दोनों हाथों से हम जोर करके पकड़ लें दस इंद्रियां जुड़ जाएगी जहां पर तो संपूर्ण सरीर का बल दस इंद्रियां पर आ जाएगी उसी तरह हमारी जो चेतन धारा दसों इंद्रियां में फैली हुई है दिरिश्टी की दोनों धारों को मिला करके जो एक करेंगे तो सारी चेतन धाराईं सिमिट करके वहां पहुच जाएगी एकत्र हो जाएगी दिरिश्टी की दोनो धाराई मिल करके जहां एक होगी वहां बल प्राप्त होगा, सिम्टाव होगा, और दुगती होगी और तमसो माजोतिर गमय हो जाएगा अंदकार का प्रकाश में चले जाएंगी यह दसो हिंद्रियां बाहर में छूट जाएंगी और आप भीतर चले जाएंगी इस प्रकाश हिंद्रियों का दमन होगा छटी भगती जह है, यह है, दम की साधना है, दिरिश्टी योग की साधना है छट दम सीन विरति बहु कर्मा, निरत निरंतर सज्जन धर्मा और जो सज्जनों का धर्म है वो कर्म करो, सज्जन क्या करते हैं, जुट बोलते हैं, चोड़ी करते हैं, नसिली ची लेते हैं, हिंसा करते हैं, बेविचार करते हैं, नहीं, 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 इन पंजपापों से विरत रहते हैं संत, यह संतों का धर्म है एक हिश्वर पर विश्वास करते हैं उनकी प्राक्तियत ने अंदर होगी इसका जिरनिश्य करते हैं सत्तंग करते हैं ध्यान करते हैं गुरु सेवा करते हैं स्वावलंबी जीवन जीते तो इस तरह कर्म करते हुए छटी भक्ती जो दृस्ति योग की है वह करो सात्मी भक्ती भगवान काते सात्म सम मोहिमे जग देखा मोते संत अधिक करी लेखा जहां दम की साधना है वहां शम की साधना होगी इंद्री निग्रह के जाद मनो निग्रह की साधना होती है यह सात्मी भक्ती मनो निग्रह की साधना है मन जितना कुरा फात करता है यह मन ही है मन एब मनश्य अनांकारणंग बंध मुक्ष यो यह मन ही है हमारा जो बंधन में डालता है यह मन ही हमारा जो बंधन समको मुक्त करेगा गीता में भगवान ने कहा आत्मा ही आत्मा का सत्रु है आत्मा ही आत्मा का मित्र है भगवान बुद्ध ने कहा जितनी भलाई हमारे माता, पिता, खुटुम, परिवार कोई नहीं कर सकते उतनी भलाई सुमारी पर लगा हुआ हमारा मन करता है और उतनी बुड़ाई हमारा दुस्मन का भी दुस्मन होगा हुआ भी नहीं कर सकता जितनी बुड़ाई कुमार पर लगा हुआ मन करता है इसलिए मन का निग्रह जो है यह बहुत महत तो रखता है क्योंकि मन ही इंद्वियों को प्रेडित करता है यह मन का दमन कैसे होता है उपनिशेद में आया है भगवान श्री राम ने हनुवान जी को उबलेश दिया है मनो मत गजंदरस्या विशियो द्यान चारिनह नियामन समर्थोयं निनादो निसितांकुष जिस तरह मदवस्त हाथी कदली बन में जाता है, तोड़ता है, फोड़ता है, दोड़ता है, इधर उजर करता है और जब महावत आता है, अंकुष मारता है तो हाथी उधर भागने के बज़ाए पीछे भागता है उसी तरह मनमस्त गजराद जब विशे की बाटिका में बिचरन करता है जब शब्द रूप अंकुष लगता है, वो अपीछे से मुड़कर निर्विशे की ओर जाता है इसलिए संद कभी साहब ने कहा था शबद खोज मन बस करे सहज जोग है ये मन को बस्म करने की सरवोत्म साधना है नादान संधान भगवान शंक्राश चार्ज ने नादान संधान की अस्तुति की है और कहा है कि हे नादान संधान तुम ही परवर्म परमात्मा से जाकर के मिला सकते हो नादान संधान नमस्त तुभ्यंग तंग मन महेतत तुपदम लयाना भवत प्रसादात पबनेन साकम विलियते विसन पदे मनों में सर्वचिन्तांग परिचज्या साफधाने निचेतसा नाद एवान संदेया योग सामराज मिच्छता तो जो नादान संदान की किरिया करते हैं उनका अमन बश्मे हो जाता है इसलिए साफ़ी भगत नादान संदान है जहां शम की साधना होगी वही समता होगी क्योंकि वह नाद जो है ओम, प्रणाब, स्पोट उद्गीत वह सर्व्यापी शब्द है उस सर्व्यापी शब्द को जो कोई फकड़ लेता है वह सब में एक ही ऐक आत्मा को परमात्मा को देखता है जिवात्मा परनात्मा उसे भिन्टा नहीं गाय बैल ब्रामन चत्री वैसे सुद्र जड़ चत्र में कोई भिन्टा नहीं रह जाती सिया रामो मैं सब जग जानी कराओं परनाम जोर जुग पानी यह उस्तिती आ जाती है उसकी सातम सम महिमय जग देखा और मोते अधिक संत करी लेखा कहते मुझे से बढ़कर के संत को मानो सबरी जहां ये सात भगतियां पूरी हो जाती है वहां आठमी और नमी भगति उसका फलत स्वरुप हो जाता है आठम जथा लाब संतोशा जो उसको मिल जाएगा उसमें वह संतोश करेगा सपना हो नहीं देखा ही परदोशा वह दूसरे का दोश क्यों देखेगा जितनी देर वह दूसरे के दोश्रों को देखेगा उतनी देर तो पनी भगवान के रूप को देखेगा जितनी देर वो दूसरे की निंदा करेगा उतनी दूर तो भगवत चर्चा करेगा भगवत गान करेगा उसमें अपना समय बितावेगा दूसरे की निंदा करने में अपना समय क्यों बितावेगा वो बिर्त का समय अनमोज जीवन को बिर्त में क्यों बितावेगा वो नवम सरल सबसर चलिना नौमी भक्ति ये सब सरल हो जाugAP चलिन हो जागAP कपट किस time करेगा सिया राम में सब जब एक ही देखेगा तो चल किसम करेगा चल किसम करेगा चल किसम करेगा और च्खल कपट करने वारा इप दर जाही नितकता कभी एक इश्वर का भरोस करेगा वो हरसने दिना हर शोक से वो उपर उठकर के रहेगा इसको प्रभू भी लगए फिर बाकी क्या रह दिया हम लोग बाजार जाते हैं कपड़े वाले की दुकान पर बैठते हैं और पूछते हैं इस कपड़ी किमत कितनी है तो कहते है इस कपड़ी किमत 50000 है तो हम ऐसे कम कीजिए भलाने हमारे यहाँ एक दाम है अच्छा भाई 50000 उसको दे देते हैं तो जो हमको कपड़ा देने लग जाता है तो एक प्लास्टिक के थैले में करके हमको कपड़ा दे देता है तो मोल मुलाई तो जो हम कुछ करते हैं, उसे कपड़े की करते हैं, ठैले की कीमत तो नहीं मानते हैं हम, पुछते भी नहीं हैं, तो जैसे मोल मुलाई तो कपड़े की होती है, और ठैला मंगनी में मिल जाता है, उसी तरह जो इस्वर की भगती करते हैं, तो इस्वर तो मिल ही हैं और माया मंगनी में मिल जाती है कोई कहे कि बनिया वड़ा चालाक होता है थैला का भी दाम उसी कपड़े में जोर तरक पहरे रख लेता है तो परमात्माव बनिया से कम नहीं है उसे वेसी बनिया है हूँ सब जोड़ करके भक्ती में ही वह ले लेता है फिर भगवान राम शवरी से पूछते हैं सीताजी के सम्मंध में शवरी कहते है थोरी दूर पर जाईए मंपाशन में सुग्रिव मिलेंगे वह आपको सारी बात बताएंगे फिर भगवान स्री राम के सामने ही वह सारी बातों को कह करके योग की अगन में अपना सरीर छोड़ती है और उस धाम को जाती है जहां से कोई लोटता नहीं है लकड़ी की चिता नहीं जलाती है सजी योग पावक देह हरिपद लीन भाई जहन नहीं फिरे तुलसी राजी कहते हैं एक निम्न वर्द की नीच कूल की छोटी कुल की पढ़ी नहीं, लिखी नहीं, सुंदरी नहीं धनवान नहीं, गुनवान नहीं, बलवान नहीं अत्यंत तुछ से तुछ नारी वह भगवान को प्राप्ट कर सकती है परमात्मा को प्राप्ट कर सकती है तब जो हम अपने को धनवान, बलवान, गुनवान, विद्धवान, उच्चिकुलीन सब समझते हैं हम भगबत भजन करके क्यों ने प्रभू को प्रप्त करते हैं धन्य हुए हैं जो भगबत भगति करके प्रभू को प्रप्त कर लेते हैं चाहे हैं किसी जाट, किसी पाथ, किसी धर, किसी मजग, किसी संब्रदाय, किसी लिली जन के हो, धन्य हुए है, यह मनुष शरीर की दूपर, बहु मुल्य मनुष शरीर की उपाद देईता इसी में है, हम लोग इश्वर की भक्ति करें, रामचरित मानस की अंदर में, जितने पात्र आये हैं, जो गति, भीलिनी शवरी की हुई है, वह बति और किसी दूसरी की नहीं हुई है, कितनी छोटी जाट की, और कितना उचा पद पाया है, यह जाड़ खंड छेत, आदिबासियों का छेत्र, सब आदिबासियों को मैं प्रेडित करता हूं, सब को मैं सलाह दे को अप्राप्ति कीजिए, अपना प्रण कल्यान बनाई है, और इन आदिबासियों भाईयों से बहनों से मैं बहुत प्रसंद होता हूं, जब मैं यहां आता हूं, यह लोग सबसंग में समलित होते हैं, और बहुत से यह आदिबासियों सबसंगी हो गए हैं, सबसंगिन हो ये लोग मात, मजरा, अंडा, सुलाब, सब छोड़ करके सब अपना काम रुजगार जोगा करते हैं और भगबज़ भजन करते हैं इसने यह लोग भी इनका सुधरेगा पर लोग भी सुधरेगा दोनों कल्यान में होगा जितने जाड़ खंड के हैं सब से मैं अग्रा करूँगा कि सब कोई इशर के भगत बनें जो कोई इशर के भगत बनेंगे अध्याक्पिता को अपनाएंगे वे सदाचारिता को पालन करेंगे सदाचारि जहां के लोग होंगे वहां की सामाजिक निती अच्छी होगी और जहां की सामाजिक नीति अच्छी होगी, कोहां की राजनीति पुरी हो ही नहीं सकती है, अच्छी से अच्छी यहां की राजनीति हो, मरांडी सहाब बहुत अच्छे हैं, सुशील है, सज्जन है, विद्वान हैं, विनेशील हैं, और लोग प्रियज नेता हैं, उनके इसे पवित सट्रंग का आयوتन जिनहों ने किया है। उनके लिए भी मेरी शुब कामना ने पभी लगाया है, किसी पड़ का सहयोग किया है, वह कि बढ़ Daar Sahih Yoko Brussels Department. नाम है और जो कनिस्ट मुई से आसिरवाद लेने के योग होंगे इनके मैं आसिरवाद करता हूँ और सब के लिए मेरा धन्यवाद है